Hello everyone, मैं हूँ आस्था, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल Government Job Genuine Notification So यहाँ अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं Seated Examination Notification Release हो गया है जनवरी 2024 का अभी आप देखेंगे इसके जो Online Application है वो स्टार्ट हो गए है 3 नवंबर, आज से Online Application स्टार्ट हो गए है And इसकी Last Date है 23 नवंबर, 2023 3 नवंबर से लेकर के 23 नवंबर तक Apply आप कर सकते हैं, Online आपको Apply करना है Feast Submission की भी Last Date सेम रहेगी And यहाँ पर Examination Date, आपका जो जनवरी में Examination होगा Seated का, यह Date भी यहाँ पर आगई है 21st January 2024 को Examination रहेगा Seated Seated means Central Teacher Elizability Test अगर आप Teacher बनना चाहते हैं Central Level के School में Like KV, KVS हुआ या नवुदर विध्याले हुआ जो Central Level पर School होते हैं तो उनके लिए आपको Seated क्वालिफाइ करना जरूरी होता है तो यहाँ पर अगर आप Teaching की तयारी कर रहे हैं पीचर बनने के लिए आपने जो कोर्से रहते हैं वो किये हुए हैं देख लिजिए Pay Examination Feast तो General OVC NCL Candidate के लिए यहाँ पर जो Feast रहेगी वो है Paper First दे कि जो exam होते हैं Tate हुआ, Seated exam हुआ यह दो paper होते हैं Paper First, Paper Second Paper First जो देते हैं वो Classes के हिसाब से डिबाइड रहता है Paper First and Paper Second ठीक है? अगर आप चाहें तो Paper First दे सकते हैं और अगर आप चाहें तो Paper Second दे सकते हैं और अगर आप चाहते हैं दोनों ही Paper देना तो आप दोनों ही Paper दे सकते हैं Seated Paper के बारे में अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैंने वीडियो अप्लोड किया हुआ है Seated क्या है? आपको आई बटन पर लिंक दे दूँगे उसको विजिट कीजेगा General OBC, NCL जो Candidate हैं उनके लिए Paper First या Paper Second अगर आप दोनों में से कोई एक Paper देते हैं तो आपको 1000 रुपए फीस पे करनी होगी अगर आप दोनों Paper देते हैं तो 1200 रुपए अप्लिकेशन फीस पे करनी होगी SCST और PWD जो Candidate हैं उनके लिए अगर कोई एक Paper आप देते हैं First या Second तो 500 रुपए फीस रहेगी और अगर आप दोनों Paper देते हैं तो 600 रुपए अप्लिकेशन फीस रहेगी Online आपको यहाँ पर फीस पे करनी होगी Candidates और Enter Particulars Name, Father Name, Mother Name and Date of Birth जो आपकी 10th की Mark Seat में Mention होगी Form Fill Up के टाइम पर आपको वही फिल करना है अब यहाँ पर आपका जो Paper होगा वो यहाँ आप देख रहे हैं जो Paper है 21 जनवरी 2024 को रहेगा Paper First and Paper Second Paper First जो आपका रहेगा वो 2 बजे से दुफेर के 2 से 4 बजे तक टाइमिंग यानि धाई गंटे का टाइमिंग रहेगा दोनों ही Paper में आपको धाई धाई गंटे की टाइमिंग मिलेगी लेकिन जो Paper Second है वो सुबह की सिप्ट में होगा 9.30 से 12 जो Paper First रहेगा वो दुफेर में नून में रहेगा 2 से 4 बजे तक टाइमिंग है Paper की अब Paper First किसको देना होगा Paper Second किसको देना होगा तो यहां अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर इसमें से Paper First वो Candidate देंगे जो First क्लास से फिप्त क्लास के टीचर बनना चाहते हैं वो सीटेट पेपर फिरस्ट दे सकते हैं जो Candidate 6 से 8 च्लास तक के टीचर बनना चाहते हैं वो Paper Second दे सकते हैं और जो Candidate फिरस्ट टू एड़ ती यानि First क्लास से 8 च्लास तक के टीचर दोनों ही paper दे सकते हैं अगर आप first class से लेकर के eighth class के teacher बनना चाहते हैं then आपको paper first भी देना होगा paper second भी देना होगा लेकिन दोनों ही paper आप दे सकते हैं कोई एक भी दे सकते हैं बस fees मैंने आपको बता दिया अगर दोनों देंगे तो कितना fees पे करना होगा कोई एक paper देंगे तो कितना fees पे करना होगा paper first जो रहेगा वो primary stage का रहेगा duration of examination हमने देख लिया धाई घंटे का रहेगा ठीक है अब इसमें जो paper first रहेगा उसमें आपका child development and pedagogy रहेगा language first and language second ये compulsory है mathematics, environmental studies सभी से 30-30 questions रहेंगे 30-30 marks के 150 questions, 150 marks कर रहेगा ठीक है तो ये हो गया इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे languages कौन कौन सी रहेंगी languages first or second दोनों आपको different choose करनी होगी आप English और Hindi कर सकते हैं या Hindi और other कर सकते हैं जो भी language आप करना चाहें ये यहाँ पर आप languages देख रहे हैं ये languages यहाँ पर दी गई है इसके बाद paper second की बात करेंगे तो paper second जो आप करेंगा उसमें child development and pedagogy languages first, second, mathematics and science and social science में से कोई एक रहेगा ठीक है ये option में रहेगा इसके बाद सभी से 30-30 आएंगे लेकिन जो mathematics, science है and social science यहाँ पर आपका 60 questions, 60 marks total 150 questions, 150 marks करेंगा ये paper second है 6th class से 8th class तक के teacher के लिए ठीक है यहाँ पर भी आप language देख सकते हैं कौन-कौन सी languages रहेंगी तो applied date मैंने आपको बता दी है and eligibility के बारे मैंने video upload किया हुआ है अगर आप चाहें तो video i button पर link है आप video को visit कीजेगा seated examination का notification release हुआ है center आपके all India में रहते है seated examination के क्योंकि ये central teacher eligibility test है तो आपके state में center मिल जाएगा तो अगर आप teacher की तैयारी कर रहे हैं तो आपने graduation या आपने साथ में B.I.D. या B.I.D. के equivalent course किया है seated examination दे सकते हैं जरूर देजिए qualify करना होता है इसको तो अगर आप video अच्छा लगाओ तो वीडियो को like कीजिए और इसके सलवा से related अगर आप video चाहते हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं thanks for watching